प्रेम से बुलिये शिश्रियानंदवई मात की माउपदेश दे रही हैं तुम सब समय खुले शरीर, खुली हवा और खुली जगह में रहने की चेश्टा करना खुले पहाड, खुले समुद्र दिल भर कर देखना खुले मन से बाचित करना यदि और कुछ ना कर सको, तो अवसर मिलने पर आकाश की ओर टक्टकी लगाए देखते रहना ऐसा करते करते देखोगे कि तुम्हारे जड़ ग्रंतियों के बंधन शितिल होकर तुम्हें मुक्त कर रहे हैं पून चेतना खुले आधार में निवास करती है, बंधन पंगू कर देता है संसार में तुमने किवल देह को लेकर ही प्रवेश किया था, फिर इस देह को छोड़ कर जाना होगा बीच के समय में जो अतरिक्त आवरण या आवरण का बोज बढ़ाया है, उसे छोड़ने में दुख होगा देह हलकी रखो, मन हलका रहेगा इस प्रकार देह और मन दोनों हलके होने से जिवात्मा की सहजही में मुक्ती होगी प्रश्न करता, मा ग्रंथी भेद हुए बिना स्वरू प्रकाश नहीं होता मेरा प्रश्न है ग्रंथी किसे कहते हैं, तथा ग्रंथी भेद कैसे होता है मा ग्रंथी माने तुम्हारा मन का उपर जो क्रिया प्रती क्रिया होते हैं किसी ने जरा उचा बोल दिया तो दुख लग गया, प्यार से बोला तो खुश हो गया, यह जो मन में सुख तुख का भाव इसी का नाम ही ग्रंथी है, गुरू का उपदेश पालन करने से, गुरू का अनुशासन में रहने से, आदेश पालन से ग्रंथी भेद होता है प्रश्न, मा, प्रणव जब करने पर सुना है कि ग्रंथियां खुल जाती है यह भी सुना है कि शरीर में ग्रंथियां जटा की भाती उलजी हुई है प्रणव की तान या मूलमंत्र के खिचाव के कारण वे सब खुल जाती है मा, हाँ, प्रणव की तान से वे खुल जाती है किन्तु पिताजी अगर ना खुली अर्थात कोई शायद यह भी कहे कि ना जाने कितना प्रणव जब किया पर हुआ तो कुछ भी नहीं तो कहना पड़ेगा कि उसका प्रणव जब हुआ ही नहीं हाँ, बीज मंत्र से ग्रंथियां खुल सकती है बीजों में प्रणव है और प्रणव में बीज है सभी के भीतर सब है किन्तु पिताजी असली बात तो यह है कि ग्रंथियां ना खुलने पर समझ लेना चाहिए कि प्रणव जब हुआ ही नहीं प्रश्न करता, मा ग्रंथियों के खुलने पर प्रणव उचारित होता है या प्रणव के उचारित होने पर ग्रंथियां खुलती है मा दोनों ही एक साथ होता है, जैसे कहा जाता है कि मिट्टी पर रंभा पटकने पर वह जमीन में धस जाता है और दूसरी ओर कहा जाता है कि चुकि मिट्टी फट जाती है इसलिए रंबा उस तरह भीतर गुश जाता है सभी के भीतर ही सब प्रश्न मा ग्रंथी भेद कब होता है? मा जब तक सब वही है यह प्रकाश ना हो तब तक ग्रंथी भेद नहीं होता है और ग्रंथी भेद होने पर ही वह प्रकाश होने का आशा है प्रश्न करता मा ग्रंथी क्या होती है मा गांठ गांठ को ग्रंथी कहते है प्रश्न करता मा शास्त्रों में जिसे रिदे ग्रंथी भेदन कहा गया है वह क्या है? देहात्म बुध्धी का चूट जाना ही रदै ग्रंथी का भेदन है अथवा वह कोई अन्य अवस्था स्थिती है? मा, नारायन, नारायन! रदै ग्रंथी, देहात्म बुध्धी सुन्दर बात है बाबा देहात्म बुद्धी छोड़ने से ही सब हो जाते हैं लेकिन रदै ग्रंथी जैसा शट्चक्र भेद भी कहते हैं ग्रंथी भेद जब तक पूर्णांग ना होए तब तक नहीं होता है अरे एक बात आया सब कोई ख्याल रखना अपने क्रिया जो करते हैं अपने क्रिया से ही अपने को पाया है यह बात नहीं है एक स्थिती होता है स्थान होता है उस स्थिती में जैसा बादल वर्षन करते हैं इस माफिक क्रिया भी वर्षन होता है शक्ती वर्षन होता है कृपा शक्ति और इसका बीच में जो पात्र सीधा रखे भर जाते हैं उल्टा रखे बह जाते हैं हर समय वर्षन हो रहा जो तरीके से जो पकड़े उसको मिलता है इसलिए यह बात हुआ है प्रश्न करता मा ठीक से बात समझ में नहीं आया देह में आत्म बुद्धी छोड़ने से ही क्या सब नहीं हो गया मा ये शरीर कहा तो सब हो जाता है पर एक बात है एक एक स्थिती में एक एक बात होती है तुम जो कहा ग्रंथी ग्रंथी भेद होने से देह भाव से मुक्त हो सकते हैं यहां भी बात समाब्ध हो सकता है लेकिन जो तरीके से चले वह अनंत बात है समग्र प्रकाश, विश्व में, विश्वातीत प्रकाश जब तक ना होए तब तक मनुराज्य के अंतरगत में पूर्ण नागेन प्रकाश नहीं होता है प्रश्न करता, मा मेरे को अभी भी ठीक से समझ में नहीं आया मा, अरे बाबा, समझ जो है ना, बंगला देश में कहते हैं, आमी एकोना बूझते पारी नाई, सब हसते हैं तो यह शरीर कहती है, एक बोझ तुम सिर से नीचे उतारोगे और दूसरा बोझा सिर पे रख लेंगे बोझा बोझा के बीच में प्रकाश नहीं है बाबा, समझा है ना, इसका बीच में वह प्रकाश नहीं मनोराज्य के अंतरगत में समझ ना समझ का बात आता है, देहात्म बुध्धी ग्रंथी भेद से छूट सकते हैं, लेकिन बुध्धी नहीं जाते हैं मनुराज्य के अंतरगत में है ना और आगे समग्र प्रकाश के लिए क्रिया हो सकते हैं संपून ग्रंथी भेध जब होए तब समझ सकते हैं मूल ग्रंथी जो है वो ग्रंथी अगर ठीक भेध होए तो समग्र नित्यपूर्णागिन प्रकाश प्रश्न, मां ग्रंथी भेद किसे कहते हैं? ग्रंथी कैसे कटती है? मां, ग्रंथी भेद होने के लिए अपना अपना गुरू जो कहे वह करो गुरू काट देते हैं, क्रपा से सब ग्रंथी दूर हो जाती है जो मनश्य सुख के लिए, सुविधा के लिए, असुविधा होने से गुसा हो जाता है नराज हो जाता है, वहां ग्रंथी भेद नहीं हुआ प्रेम से बुलिए शिश्यानंद मैमात की प्रेम से बुलिए नहीं हुआ